Hello friends, good evening. दोस्तों, संडे का शाम हो और समय हो शाम के सात बजे का, तो आप सब जानते हैं कि हम लोग मिलते हैं एक लाइव सेशन के दौरान, जिसके अंतर्गत हम लोग कंप्यूटर से जुड़े हुए 50 ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्नों पर डिस्कस करते हैं जो आगामी परीक्षा में आने के बहुत ज़्यादा चांस होते हैं। तो दोस्तों, आज एक बार फिर से हम आप लोगों के लिए कंप्यूटर से जुड़े हुए 50 ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर के आ चुके हैं जो आपकी जानकारी को और भी ज़्यादा सॉलिड करने का काम करेगा। दोस्तों, एक खास बात आपको बता दें कि यह जो सेशन होने वाला है आज का, ये सबसे ज़्यादा शानदार, सबसे ज़्यादा ज़बरदस्त होने वाला है, क्योंकि आज के जो 50 प्रश्न हैं, ऐसा कह लीजिए कि आज आपके लिए बिल्कुल हम रामबाण लेकर के आ चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, संजीवनी बूटी का काम करेगा आपके लिए यह आज का सेशन, क्योंकि ये जो सेशन है इसमें जो 50 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कुछ ट्रू फॉल्स के साथ रखे गए हैं, ये इतने ज़्यादा शानदार हैं और इतना बेहतरीन और लेटेस्ट क्वेश्चन है कि इस पूरे सेशन को देखने के बाद आप भी ज़रूर मुझे कमेंट करके कहेंगे कि हाँ सर, जो शुरुआत में आपने दावा किया था बिल्कुल सही किया था। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं आज के इस सेशन को। नमस्कार दोस्तों, मैं अभय पांडे CCI Education Nagra के इस डिजिटल क्लास में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का जो सेशन होने वाला है इसमें हम लोग कंप्यूटर से जुड़े हुए टॉप मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस जो कि ट्रिपल सी, ओ लेवल या अन्य बहुत सारी प्रतियोगी परीक्षाओं में आजकल लगातार पूछे जा रहे हैं, उन सभी को मैं लेकर के आपके लिए आ चुका हूं। दोस्तों, इस पूरे के पूरे प्रश्नों की एक शानदार बात आपको मैं बता दूं कि ये सभी के सभी लेटेस्ट क्वेश्चन हैं। लेटेस्ट क्वेश्चन का मतलब है कि अभी रिसेंटली एक महीने के अंदर जो तमाम अलग-अलग जगहों पर कंप्यूटर की परीक्षाएं हुई हैं, उन सभी परीक्षाओं में यह प्रश्न पूछे गए हैं। स्पेशली मैं बात कर रहा हूं ट्रिपल सी की, जहां पर ये प्रश्न तो इतनी बार रिपीट हो चुके हैं अभी रिसेंटली पेपर्स में कि इनको जानना आपके लिए बड़ा ज़्यादा ज़रूरी है। तो इन सभी प्रश्नों को अलग-अलग जगहों से कलेक्ट करके और मैं आपके लिए एक बहुत ही शानदार सेशन लेकर के आ चुका हूं। जितने भी लोग अभी इस सेशन के साथ जुड़े हैं, आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जल्दी से वो लाइक वाले बटन को प्रेस कीजिए और इस पूरे सेशन को लाइक कर लीजिए और इस वीडियो को, इस सेशन को ज़रूर आप अपने पूरे फ्रेंड सर्कल में शेयर करिएगा ताकि वो भी अपनी तैयारी को बहुत ही सॉलिड तरीके से कर सकें। और दोस्तों, जो लोग भी इस चैनल पर नए हैं, आप जहां पर भी ये वीडियो देख रहे हैं वहां पर आपको एक रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को आप देख पा रहे होंगे और जल्दी से उस रेड कलर के सब्सक्राइब बटन का कलर बदलने का समय आ चुका है। जी हाँ दोस्तों, जैसे ही आप उसे प्रेस करेंगे तो सब्सक्राइब बटन जो है अपना कलर चेंज कर देगा और सामने आपको एक घंटी मिल जाएगा और आपको घंटी बजाते हुए ऑल पे उसे सेट करना है ताकि जब कभी भी मैं अपने इस चैनल पर कोई नया सेशन या वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए।
तो जितने भी लोग इस सेशन के साथ जुड़े हुए हैं आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। और चलिए बिना देर किए चलते हैं आज के सबसे पहले और सबसे शानदार प्रश्न पे। सबसे पहला जो हमारा क्वेश्चन होने वाला है वो है, व्यावसायिक रूप से उपलब्ध प्रथम माइक्रो प्रोसेसर चिप का नाम क्या था? जी हाँ दोस्तों, जो कॉमर्शियल रूप में सबसे पहला जो माइक्रो प्रोसेसर चिप था उस चिप का नाम क्या है? दोस्तों हमने कुछ प्रश्नों को इंग्लिश में भी लिख लिख रखा है ताकि आपको आसानी से इनका उत्तर देने में सुविधा होती रहे। दोस्तों यहां पर ऑप्शन दिया है Intel eight double zero eight, Intel four double zero four, Intel eight zero eight zero या इंटेल फोर जीरो फोर जीरो। बिल्कुल हूबहू इसी तरह से यह प्रश्न पूछा गया है। आप सभी लोग एक बार प्रश्न को ध्यान से पढ़िए और नीचे कमेंट करके बताइए कि इसका राइट आंसर क्या है। दोस्तों यहां पर जो राइट आंसर होने वाला है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इंटेल 4004, यानी इंटेल 4004। यह पहला दुनिया का कॉमर्शियली अवेलेबल माइक्रो प्रोसेसर चिप है। दोस्तों आज के इस सेशन की मैं खास बात आपको बता दूं कि मैंने प्रश्न को, बहुत सारे प्रश्नों को हिंदी के साथ साथ इंग्लिश में भी टाइप कर रखा है ताकि आसानी से आपको कोई भी दिक्कत ना हो। दोस्तों एक बात और आपको बता दें कि अगर आप ट्रिपल सी या ओ लेवल या किसी भी तरह की आजकल ऑनलाइन परीक्षा देने जा रहे हैं तो वहां पर आपको प्रश्नों का जो नेचर होगा वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में मिलने वाला होगा। तो इसीलिए हमने यहाँ पर ये प्रश्न सभी हिंदी और इंग्लिश के साथ रखा हुआ है। आप पूरे प्रश्न को बिल्कुल ध्यान से पढ़ करके और उसके बाद आंसर कीजिएगा। तो सबसे पहले प्रश्न का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा इंटेल 4004। ये दुनिया का पहला व्यावसायिक रूप से प्रयोग किया जाने वाला माइक्रो प्रोसेसर चिप है। अब चलेंगे हम लोग अपने सेकंड क्वेश्चन के तरफ। क्वेश्चन नंबर टू है, निम्न में से किसका प्रयोग सेकेंडरी स्टोरेज के रूप में नहीं किया जाता है? Which of the following is not use as secondary storage? Magnetic disk, semiconductor memory, magnetic tape या फिर हार्ड डिस्क ड्राइव। चलिए जल्दी से इस प्रश्न को पढ़िए और अपना कमेंट बताइए। दोस्तों यहां पर जो सेकंड क्वेश्चन है इसका राइट आंसर होने वाला है option number B, semiconductor memory. जी हां दोस्तों, सेमीकंडक्टर मेमोरी जो है यह किसी तरह का सेकेंडरी स्टोरेज नहीं है। सेकेंडरी स्टोरेज में आपको मैग्नेटिक टेप, मैग्नेटिक डिस्क और साथ ही साथ हार्ड डिस्क ड्राइव देखने को मिल जा रहा है। तो सेकंड क्वेश्चन का भी राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। अब चलेंगे हम लोग थर्ड क्वेश्चन के तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड, बिल्कुल नया है, एक नई तकनीक जो कृत्रिम दुनिया बनाने की क्षमता प्रदान करती है और लोगों के साथ बातचीत करती है, उसे क्या कहते हैं? जी हाँ दोस्तों, a new technology which provide to ability to create a artificial world and have people interact with it called। दोस्तों उसे क्या बोलते हैं जो आजकल लोगों से बातचीत करने की भी क्षमता प्रदान करता है? ऑप्शन में देखते दिया हुआ है alternative reality, three D reality, virtual reality या फिर आर्ग्यूमेंट रियलिटी। चलिए जल्दी से अपना राइट आंसर बताइए। जी हाँ बिल्कुल दोस्तों, बिल्कुल राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा option number C, virtual reality. जी हाँ दोस्तों, इसको शॉर्ट फॉर्मेट में वीआर कहा जाता है। जी हाँ दोस्तों, वीआर जो है यह एक तरीके का वर्चुअल रियलिटी होता है, यानी कि ये एक तरह से पूरी तरह से आपके सामने एक कृत्रिम दुनिया बना देता है। एक ऐसी दुनिया बन जाएगी जो आपको लगेगा कि बिल्कुल हकीकत में ये सब कुछ आपके सामने हो रहा है और यहाँ पर लोग जो है आपस में इंटरेक्ट करने का भी काम करते हैं। दोस्तों आपको बता दें कि आजकल बहुत सारे ऐसे गेम हैं जो वीआर यानी कि वर्चुअल रियलिटी टेक्नोलॉजी पर बनाए जाते हैं और आपको ऐसा फील होता है कि बिल्कुल आप उस दुनिया में जा चुके हैं और वैसा ही आप भी रिएक्ट करना शुरू कर देते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का जो राइट आंसर होने वाला है वो हो जाएगा ऑप्शन सी, वर्चुअल रियलिटी। दोस्तों मैं अभी एक बार फिर से एक दावा कर देता हूं कि ये पूरा सेशन अगर आप लास्ट तक देख लेंगे तो वाकई में आपको आज इतने अच्छे अच्छे प्रश्न मिलने वाले हैं जो आपकी जानकारी को इतना इंक्रीज करेंगे कि आपको मज़ा आ जाएगा। तो पूरे सेशन को बिल्कुल लास्ट तक कहीं पर भी आप छोड़िएगा नहीं और पूरी तरह से देखिएगा, आपको बड़ा मज़ा आने वाला है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पर। पर्सनल कंप्यूटर की प्राथमिक मेमोरी में शामिल है। दोस्तों जो the primary memory of a personal computer consist of, कौन सा वह मेमोरी है जो पर्सनल कंप्यूटर की प्राथमिक मेमोरी में शामिल है? ऑप्शन देखिए दिया हुआ है ROM only, RAM only, both RAM and ROM या फिर नॉन ऑफ दीज. चलिए जल्दी से अपना राइट आंसर कमेंट कीजिए और बताइए। दोस्तों यहां पर जो राइट आंसर होने वाला है वो हो जाएगा option number C, both ROM and RAM. जी हाँ दोस्तों, रोम और रैम दोनों को ही प्राइमरी मेमोरी किसी भी पर्सनल कंप्यूटर में कहा जाता है। दोस्तों यहाँ पर कुछ फैक्ट जो कई बार मैं आपको बता चुका हूँ, एक बार फिर से आपको रिपीट करा दूं कि पर्सनल कंप्यूटर को शॉर्ट फॉर्मेट में पीसी बोलते हैं, यह सिंगल यूजर कंप्यूटर होता है और जो उसकी प्राइमरी मेमोरी होती है उस प्राइमरी मेमोरी में दो ही मेमोरी आते हैं, एक रोम आता है और दूसरा रैम आता है। दोनों की अगर हम यहाँ पर क्वालिटी बताएं तो रोम जो मेमोरी है इसे रीड ओनली मेमोरी बोलते हैं और यह एक तरीके का परमानेंट मेमोरी होता है, यानी कि पूरी तरह से स्थायी होता है, जबकि रैम का पूरा नाम रैंडम एक्सेस मेमोरी है और यह नॉन वोलेटाइल होता है, सॉरी जी हाँ दोस्तों, यह जो है वोलेटाइल मेमोरी होता है, यानी कि इसमें से डेटा इरेज हो जाता है। ये टेम्पररी मेमोरी कहा जाता है। रैम को टेम्पररी मेमोरी बोलते हैं, जबकि रोम जो है वो परमानेंट मेमोरी होता है। अब हम लोग चलेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव पर। ऑप्शन देखिए, यहाँ पे क्वेश्चन देखिए दिया हुआ है, डॉट ओडीएस का अर्थ क्या है? जी हाँ दोस्तों, ओडीएस डॉट ओडीएस का क्या मतलब है? Open document system, open document source, open document sheet या ओपन डॉक्यूमेंट स्प्रेडशीट। चलिए जल्दी से अपना राइट आंसर कमेंट कीजिए और बताइए कि डॉट ओडीएस का क्या अर्थ है। दोस्तों यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा option number D, open document spreadsheet. दोस्तों आपको बता दें कि अगर आप लिब्रे ऑफिस के बारे में जानते हैं तो लिब्रे ऑफिस में एक स्प्रेडशीट प्रोग्राम है जिसका नाम है कैल्क, और कैल्क का एक्सटेंशन नेम है डॉट ओडीएस। जी हाँ दोस्तों, कैल्क एप्लीकेशन का जो एक्सटेंशन है वो है डॉट ओडीएस और जिसका पूरा नाम है ओपन डॉक्यूमेंट स्प्रेडशीट। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर सिक्स, पीपीएफ का अभिप्राय क्या है? जी हाँ दोस्तों, पीपीएफ, पीपीएफ का यहाँ पर एक तरह से समझिए कि फुल फॉर्म भी आपसे पूछा गया है। पीपीएफ का अभिप्राय क्या है? ऑप्शन देखिए यहाँ पर चार दिए गए हैं, public provident fund, public profile fund, private provident fund या फिर प्राइवेट प्रोफाइल फंड। चलिए जल्दी से अपना कमेंट कीजिए और राइट आंसर बताइए। पीपीएफ का पूरा नाम यहाँ पर बताना है। दोस्तों यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा option number A, public provident fund. जी हाँ दोस्तों, पब्लिक प्रोविडेंट फंड जो है पीपीएफ का यहाँ पर पूरा नाम हो जाएगा। तो पीपीएफ का मतलब यहाँ पर है पब्लिक प्रोविडेंट फंड। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर है सेवन। जिस व्यक्ति को ईमेल भेजना होता है तो उसका ईमेल पता निम्न में से किसमें लिखा जाएगा? जी हाँ दोस्तों, अगर आप किसी को मेल भेजना चाहते हैं तो उसका ईमेल एड्रेस जो है वो आप कहाँ लिखेंगे? टू, बीसीसी, सीसी या फिर फ्रॉम। चलिए जल्दी से अपना राइट आंसर कमेंट कीजिए और बताइए। जी हाँ बिल्कुल सही दोस्तों, यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए टू। दोस्तों टू के अंतर्गत हम उसका एड्रेस टाइप करते हैं, यानी ईमेल एड्रेस लिखते हैं जिसको हम मेल भेजना चाह रहे हैं। जबकि सीसी के अंदर हम, यानी सीसी का यहाँ पर पूरा नाम है कार्बन कॉपी, और सीसी के अंदर हम उसका मेल टाइप करते हैं जो एक के अलावा आप किसी और को भी भेजना चाहते हो। जबकि बीसीसी में ब्लाइंड कार्बन कॉपी होता है और इसके अंतर्गत हम उसका मेल टाइप करते हैं जिसे हम बताना नहीं चाहते कि यह मेल किसी और को भी भेजा गया है। तो अगर हमको जिसका ईमेल जिसको भेजना होगा उसका हम पता टू के अंतर्गत लिखेंगे, तो ये चीज़ याद रखिएगा। अब चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर है एट।
किस लैंग्वेज में लिखे प्रोग्राम को कंप्यूटर बिना किसी अनुवादक की मदद से पढ़ लेता है? जी हाँ दोस्तों, in which language program can be read by computer without the help of any translators? High level, machine level, both या फिर नॉन ऑफ these. चलिए जल्दी से अपना कमेंट कीजिए और बताइए। दोस्तों यहाँ पे जो राइट आंसर होने वाला है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। जी हाँ दोस्तों, बी यानी कि मशीन लेवल लैंग्वेज जो होगा यह एक प्रकार का ऐसा लैंग्वेज होगा जिसे कंप्यूटर को समझने के लिए किसी ट्रांसलेटर की आवश्यकता नहीं होगी। दोस्तों आपको बता दें कि मशीन लेवल को यानी मशीन लेवल लैंग्वेज को यहाँ पर लो लेवल लैंग्वेज के रूप में भी जाना जाता है। जी हाँ दोस्तों, मशीन लेवल लैंग्वेज को हम लोग लो लेवल लैंग्वेज भी कहते हैं। तो यहाँ पर आप जरूर याद रखिएगा कि आपका जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर आठवें का वो हो जाएगा बी, क्योंकि यहाँ पर मशीन लेवल लैंग्वेज को पढ़ने के लिए कंप्यूटर को किसी भी ट्रांसलेटर की आवश्यकता नहीं होती है। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर नाइन है, जब किसी को ईमेल भेजा जाता है तो कौन सी सेक्शन संदेश की सामग्री का वर्णन कराती है? जी हाँ दोस्तों, when an email is sent by someone which line describe the content of the message. जी हाँ दोस्तों, कौन सा वह जगह होता है जहां पर संदेश की सामग्री का वर्णन किया जाता है? ऑप्शन देखिए दिया हुआ है कंटेंट्स, टू, अटैचमेंट या फिर सब्जेक्ट। चलिए जल्दी से अपना राइट आंसर कमेंट कीजिए और बताइए। दोस्तों यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सब्जेक्ट। दोस्तों अगर आप किसी को ईमेल भेज रहे हैं और आप ये बताना चाहते हैं कि किस तरह का संदेश यह आपको भेजा गया है या जो आप दिखाना चाहते हैं अपने रिसीवर को, यानी कि जो हेडिंग होगा उस संदेश का वह सब्जेक्ट के अंतर्गत लिखा जाता है। सबसे पहले टू, सी सी, बी सी सी, इसके बाद से सब्जेक्ट होता है और तब फिर हम लोग मैसेज को टाइप करते हैं। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर है टेन, कोडित निर्देशों की सूची क्या कहलाती है? जी हाँ दोस्तों, the list of coded instructions is called. जो कोडित निर्देशों की लिस्ट होगी, सूची, वह क्या कहलाएगी? Algorithm, flow chart, computer program या फिर यूटिलिटी प्रोग्राम। चलिए जल्दी से अपना राइट आंसर कमेंट कीजिए और बताइए। दोस्तों यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा option number C, computer program. जी हाँ दोस्तों, कंप्यूटर प्रोग्राम यह कोडित निर्देशों की एक सूची होती है, यानी कि जहां पर कोड का इंस्ट्रक्शंस पूरी तरह से लिस्ट में तैयार करके रखा जाता है उसी को हम लोग कंप्यूटर प्रोग्राम कहते हैं।
और अगर किसी प्रोग्राम को प्रोग्राम को अगर आप सिंबॉलिक रूप में यानी चिन्हों के द्वारा प्रदर्शित करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको फ्लो चार्ट बनाना पड़ता है, क्योंकि फ्लो चार्ट एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन किसी भी आ, कोड को करने का काम करता है, जबकि एल्गोरिदम सामान्यतया इंग्लिश भाषा में लिखने के लिए प्रयोग किया जाता है। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर है इलेवन। एक प्रोग्राम जो अन्य प्रोग्राम के विकास, मरम्मत या संवर्धन में नियोजित होता है उसे क्या कहते हैं? दोस्तों यहां पर आपको बहुत ही ध्यान से पढ़ना है। A program that is employed in the development, repair और enhancement of other program is known as. Option देखिए दिया हुआ है software, system software, system tools, application program या फिर एंटीवायरस। बिल्कुल सावधानी से इस प्रश्न को पढ़िए, मैं कुछ समय आपको दे देता हूं और बिल्कुल राइट आंसर कमेंट कीजिए और बताइए। दोस्तों यहां पर जो राइट आंसर होने वाला है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों जो सिस्टम टूल्स होते हैं जो आपके ओएस के अंतर्गत आपको मिल जाते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम में मिलते हैं जो सिस्टम टूल्स, वह जो है किसी भी प्रोग्राम को डेवलपमेंट करना, उन्हें रिपेयर करना और इन्हेंसमेंट करना यानी संवर्धन करना, ये सारा कुछ सिस्टम टूल्स के द्वारा ही किया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का जो राइट आंसर होने वाला है वो हो जाएगा सिस्टम टूल्स। दोस्तों ये सभी के सभी जो आज पचास प्रश्न आपको मिलने वाले हैं वो इतने शानदार हैं और इतने बेहतरीन प्रश्न हैं, और इस बार जो है अभी अभी रिसेंटली पेपर में पूछा भी गया है, तो इन सभी को पूछने की बहुत ज़्यादा संभावना बनती है और यह एक बहुत ही स्टैंडर्ड लेवल का आज का सेशन होने वाला है। तो मैं ज़रूर आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि पूरे के पूरे सेशन को लास्ट तक आप जब देखेंगे तो जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको मिलेंगे कि आपको पूरा सेशन देखने के बाद मज़ा आ जाएगा। और मैं पूरे दावे के साथ कहता हूं कि इसमें से मैक्सिमम क्वेश्चन आपको आपके फाइनल एग्जाम में देखने को जरूर मिलेगा। तो जल्दी से इस सेशन को लाइक कर लीजिए। अभी जितने लोग भी लाइक इसको देख रहे हैं लाइव के रूप में वो सभी लोग जरूर लाइक करिएगा और अपना एक कमेंट जरूर करके बताइए कि यह जो सभी प्रश्न है क्या इसमें आपको अभी मजा आ रहा है या फिर नहीं। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर है ट्वेल्व। असेंबली भाषा में प्रयोग होने वाले चिन्ह क्या कहलाते हैं? जी हाँ दोस्तों, जो असेंबली भाषा में यूज किए जाते हैं सिंबल्स उनको क्या कहते हैं? कोड्स, असेंबलर, कोडिंग या फिर नेमोनिक्स। चलिए जल्दी से अपना राइट आंसर कमेंट कीजिए और बताइए।
दोस्तों असेंबली भाषा में जो प्रयोग होने वाले चिन्ह हैं उन्हें नेमोनिक्स कहा जाता है। जी हाँ दोस्तों, नेमोनिक्स के रूप में उनको जाना जाता है। तो असेंबली भाषा में प्रयोग होने वाले जो सिंबल्स होते हैं उन्हें नेमोनिक्स कहते हैं और इसे ट्रांसलेटर, इस, इसके जो ट्रांसलेट करता है उसे असेंबलर के नाम से जाना जाता है। दोस्तों आपको बता दें कि कंप्यूटर के अंतर्गत हाई लेवल को लो लेवल में अथवा लो लेवल को हाई लेवल में कन्वर्ट करने के लिए तीन तरह के ट्रांसलेटर्स यूज किए जाते हैं, जिसे कंपाइलर, असेंबलर और इंटरप्रेटर के नाम से जाना जाता है। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर है थर्टीन। बिल्कुल शानदार प्रश्न है, बिल्कुल ध्यान से। किस कंप्यूटर को यथासंभव कॉम्पैक्ट होने के लिए डिजाइन किया गया है? जी हाँ दोस्तों, यथासंभव कॉम्पैक्ट होने के लिए डिजाइन किया गया है। Which computer has been designed to be as compact as possible? चलिए जल्दी बताइए, मिनी, माइक्रो, सुपर या फिर हाइब्रिड कंप्यूटर। चलिए जल्दी से अपना कमेंट कीजिए और बताइए। दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर पीसी यानी कि माइक्रो कंप्यूटर होगा। दोस्तों आपको बता दें कि दोस्त ये जो माइक्रो कंप्यूटर यानी जो पीसी होता है इसको स्पेशली इस तरह से कॉम्पैक्ट किया जाता है, इस तरह से डिज़ाइन किया जाता है कि ताकि वो आपके लगभग लगभग सभी कामों को आसानी से कर सके। तो राइट आंसर यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थर्टीन का होगा माइक्रो कंप्यूटर। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर है फोर्टीन। इंटेल कॉर्प, दोस्तों कॉर्प लिखा है यानी कॉरपोरेशन, इंटेल कॉरपोरेशन द्वारा लागू किया गया एक नाम जो उच्च गति एमओएस प्रौद्योगिकी के लिए कहा जाता है। जी हाँ दोस्तों, इंटेल कॉरपोरेशन द्वारा लागू किया गया एक नाम जो उच्च गति एमओएस प्रौद्योगिकी के लिए कहा जाता है उसका नाम क्या है? ऑप्शन में देखिए दिया हुआ है LAP, HMOS, SDLC या फिर एलडीसीपी। चलिए जल्दी से अपना कमेंट कीजिए और बताइए, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। दोस्तों यहां पर जो राइट आंसर होने वाला है वो हो जाएगा HMOS। दोस्तों HMOS जो है यह इंटेल कॉरपोरेशन द्वारा लागू किया गया एक हाई स्पीड वाला HOMS प्रौद्योगिकी है। तो यहां पर MOS और HMOS यहां पर आप समझ जाइएगा। HMOS का पूरा नाम यहां पर आपको बता दें तो हाई मेटल ऑक्साइड सेमीकंडक्टर है। जी हां दोस्तों, हाई मेटल ऑक्साइड सेमीकंडक्टर यहां पर यह पूरा नाम हो जाएगा। लैब को दोस्तों लैपटॉप कहते हैं और SDLC जो है इसका पूरा नाम यहां पर हो जाएगा सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल। तो यहां पर जो है इस चौदहवें प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। यहां MOS से आप HMOS आसानी से लिंक करके और इस प्रश्न का राइट आंसर याद रख सकते हैं। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर है फिफ्टीन।
किसी भी प्रकार का भंडारण जो इसके प्रसंस्करण में चरणों के बीच सूचना रखने के लिए उपयोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं? इंग्लिश में देखिए लिखा हुआ है any type of storage that is use for holding information between steps in the in its processing is. दोस्तों ऑप्शन देखिए दिया हुआ है CPU, micro sorry sorry memory unit, memory या फिर कैश मेमोरी। चलिए जल्दी से अपना राइट आंसर कमेंट कीजिए और बताइए। दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन बी होगा मेमोरी यूनिट। दोस्तों मेमोरी यूनिट जो है यही अलग अलग स्टेप में जो सूचनाएं होती हैं उनको स्टोर करके रखने का काम करता है। दोस्तों आपने जरूर C U, M U, A L U का नाम सुना होगा। सी यू यानी कंट्रोल यूनिट होता है, एम यू यानी मेमोरी यूनिट और साथ ही साथ ए एल यू यानी अर्थमेटिक एंड लॉजिकल यूनिट। तो जो प्रोसेसिंग के लिए जहां पर डेटा होल्ड होता है यानी स्टेप बाय स्टेप जहां पर वो होल्ड रहता है वो मेमोरी यूनिट होता है, जहां पर डेटा होल्ड होता है और सी यू के द्वारा कंट्रोल करके ए एल यू के पास भेजा जाता है ताकि वो आसानी से प्रोसेस हो सके। तो प्रश्न नंबर पंद्रहवें का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मेमोरी यूनिट। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। कौन सी कंप्यूटर भाषा कृत्रिम बुद्धि के लिए प्रयोग की जाती है? Which of the computer language is use for artificial intelligence? Fortran, Basic, Prolog या फिर सी। बहुत आसान और बहुत शानदार प्रश्न है। चलिए जल्दी से अपना कमेंट कीजिए और राइट आंसर बताइए। दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, प्रोलोग। जी हाँ दोस्तों, प्रोलोग जो है यह एक तरीके का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में यूज होने वाला कंप्यूटर लैंग्वेज है जो बहुत ही ज़्यादा प्रयोग किया जाता है। दोस्तों आपको बता दें कि ये चारों नाम जो लिखे गए हैं फोर्ट्रान, बेसिक, प्रोलोग और सी, ये सभी के सभी कंप्यूटर के हाई लेवल लैंग्वेज के रूप में जाने जाते हैं। अब चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर है सेवनटीन। पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर में अन्य पीढ़ी के कंप्यूटरों से क्या अंतर है? जी हाँ दोस्तों, यहां पर पूछा गया है what difference does the fifth generation computer have from other generation computer, यानी पुराने जनरेशन के जो कंप्यूटर थे उनसे और पांचवें जनरेशन के कंप्यूटर में क्या अंतर है। यहां पर देखिए लिखा हुआ है technological advancement, scientific code, object oriented program या फिर सोर्स कोड। चलिए जल्दी से अपना राइट आंसर कमेंट कीजिए और बताइए। दोस्तों जो सबसे बड़ा यहाँ पर परिवर्तन देखने को मिल रहा है आजकल के पांचवें जनरेशन के कंप्यूटर में वो है टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट। जी हाँ दोस्तों, आजकल टेक्नोलॉजी इतना ज़्यादा एडवांस हो चुका है कि आप इमेजिन भी नहीं कर सकते हैं, जो कल्पना भी नहीं कर सकते हैं वो सारी चीज़ें भी आजकल आपको फिफ्थ जनरेशन के कंप्यूटर में देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होने वाला है वो हो जाएगा option number A, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर है 18। यहाँ पर दोस्तों लिखा हुआ है एक खाली जगह है, एक क्या है जिसको सेलेक्ट करने के लिए माउस पॉइंटर को सिलेक्शन बार पर ले जाकर के दो बार क्लिक करेंगे। जी हाँ दोस्तों, माउस पॉइंटर को सिलेक्शन बार पर ले जाकर के और दो बार क्लिक करेंगे तो क्या सेलेक्ट होगा? वर्ड, पैराग्राफ, लेटर या फिर सेंटेंस। चलिए जल्दी से अपना राइट आंसर कमेंट कीजिए और बताइए। बिल्कुल सही। जी हाँ दोस्तों, बहुत बार मैंने इस तरह का प्रश्न कराया है, हालांकि वो प्रश्न पूछने का तरीका अलग था लेकिन आंसर बिल्कुल वही है और वो है वर्ड। दोस्तों शब्द जो है दो बार क्लिक करने पर वहां पर सेलेक्ट हो जाता है। मैं आपको करके यहीं पर सीधे सीधे एम एस वर्ड की विंडो में दिखा देता हूं। दोस्तों देखिए, जैसे ये सिलेक्शन लिखा हुआ है, मैं एक बार अगर क्लिक करूंगा तो केवल कर्सर ब्लिंक करेगा और मैं अगर यहीं पर लगातार दो बार क्लिक कर दूंगा तो आप देखेंगे कि पूरा का पूरा जो वर्ड है यानी कि जो शब्द है वह सेलेक्ट हो चुका है। और दोस्तों अगर हम यहीं पर ट्रिपल क्लिक करते हैं, जैसे यहाँ पर मैंने सिंगल क्लिक किया और मैं ट्रिपल क्लिक करने वाला हूं, बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, एक दो तीन, ये देखिए पूरा का पूरा जो है सेंटेंस सेलेक्ट हो चुका है। तो दोस्तों अगर एक बार क्लिक कर रहे हैं तो कर्सर ब्लिंक कर रहा है, दो बार क्लिक करने पर एक वर्ड यानी शब्द सेलेक्ट हो रहा है और तीन बार अगर आप क्लिक कर देंगे तो पूरा का पूरा सेंटेंस ही सेलेक्ट हो जाएगा। तो ये भी याद रखिएगा, बहुत ही शानदार प्रश्न है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर है 19। एफडीएम का पूरा नाम पूछा गया है। जी हाँ दोस्तों, what is the full form of FDM? FDM का पूरा नाम क्या है? ऑप्शन आप यहाँ पे चारों देख सकते हैं, बिल्कुल ध्यान से पढ़ लीजिए और उसके बाद अपना राइट आंसर कमेंट कीजिए और बताइए। दोस्तों यहाँ पर जो राइट आंसर होने वाला है वो हो जाएगा option number B, frequency division multiplexing. जी हाँ दोस्तों, फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग जो है यहाँ पर बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा एफडीएम का। अब चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर दिया हुआ है 20। निम्नलिखित में से किस पीढ़ी में ग्राफिकल यूजर इंटरफेस का विकास हुआ था? बहुत ही शानदार प्रश्न है। जी हाँ दोस्तों, पहली बार वो कौन सी कंप्यूटर की पीढ़ी है जहां पर जीयूआई इंटरफेस यानी ग्राफिकल यूजर इंटरफेस का विकास हुआ था? Second generation, third generation, fourth generation या फिर फिफ्थ जनरेशन। चलिए जल्दी से अपना कमेंट कीजिए और बताइए कि इस प्रश्न का बिल्कुल राइट आंसर क्या है। दोस्तों यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा फोर्थ जनरेशन। दोस्तों कंप्यूटर का जो चौथा जनरेशन है वो इतना ज़्यादा खास है कि पहली बार यहीं पर पीसी आया था। जी हाँ दोस्तों, फोर्थ जनरेशन में ही सबसे पहली बार पीसी आया। फोर्थ जनरेशन में ही पहली बार जो जीयूआई इंटरफेस वाले ऑपरेटिंग सिस्टम थे वो आए थे और फोर्थ जनरेशन में जो तकनीक का इस्तेमाल किया गया वह है माइक्रो प्रोसेसर।
आज भी ज़्यादातर कंप्यूटर हम लोग माइक्रो प्रोसेसर टेक्नोलॉजी के ही ऊपर, यानी फोर्थ जनरेशन में जो तकनीक यूज़ हुई है उसी पर काम कर रहे हैं। और हमारा फ्यूचर जो है वो फिफ्थ जनरेशन है एआई वाला। जी हाँ दोस्तों, पांचवें जनरेशन में कौन सा तकनीक यूज हुआ है? एआई, जिसे बोलते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर है 21, किस कंप्यूटर का प्रयोग रेलवे आरक्षण केंद्र में किया जाता है? Which computer use for railway reservation centre? Mini computer, micro computer, super computer या फिर मेन फ्रेम कंप्यूटर। चलिए जल्दी से अपना कमेंट कीजिए और राइट आंसर बताइए। दोस्तों यहां पर जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा option number D, mainframe computer. दोस्तों रेलवे रिजर्वेशन के लिए जो बड़े बड़े कंप्यूटर्स प्रयोग किए जाते हैं, जो उनका सेंटर पॉइंट होता है रेलवे रिजर्वेशन सेंटर, वहां पर मेन फ्रेम कंप्यूटर का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि पूरे के पूरे कंट्री, पूरे के पूरे देश के सभी रेलवे के अलग अलग कंप्यूटर सिस्टम्स के डेटा को यहीं से नियंत्रित किया जाता है। तो रेलवे रिजर्वेशन जो सेंटर है वहाँ पर प्रयोग होने वाले कंप्यूटर का नाम मेन फ्रेम कंप्यूटर होता है, जो आकार में बहुत ही बड़े होते हैं। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर यहां पर है 22, चतुर्थ पीढ़ी के कंप्यूटर में प्रोसेसिंग स्पीड की गणना किसमें मापी जाती है? जी हाँ दोस्तों, जो फोर्थ जनरेशन के कंप्यूटर्स हैं उसमें प्रोसेसिंग स्पीड को किस मेजरमेंट यूनिट से मापा जाता है? Microsecond, picosecond, nano second या फिर सेकेंड। चलिए जल्दी से अपना राइट आंसर कमेंट कीजिए और बताइए। दोस्तों क्वेश्चन नंबर यहां पर 22 जो है वो हो जाएगा पीको सेकेंड। दोस्तों पीको सेकेंड जो है चौथे जनरेशन के अंतर्गत जो कंप्यूटर की प्रोसेसिंग स्पीड थी उनको मापने के लिए पीको सेकेंड का इस्तेमाल किया जाता था और आज भी पीको सेकेंड का ही इस्तेमाल किया जाता है। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसका प्रयोग वर्तमान पीढ़ी के कंप्यूटर में किया जाता है? जी हाँ दोस्तों, which of the following use in present generation computer. किस वर्तमान पीढ़ी यानी कि पांचवें जनरेशन में किसका इस्तेमाल किया जाता है? S S I C, M S I C, V L S I या फिर यू एल एस आई। चलिए जल्दी से इसका राइट आंसर कमेंट कीजिए और बताइए। दोस्तों यहां पर जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा यू एल एस आई. जी हाँ दोस्तों, यू एल एस आई जो है यहाँ पर बिल्कुल ही राइट आंसर होने वाला है, जो वर्तमान पीढ़ी के कंप्यूटर में यूज किया जा रहा है। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25। दोस्तों यहाँ पर 25 आ चुका है, मैं थोड़ा सा पीछे चलता हूँ। ये देखिए 24, 24 छूट रहा था। जी हाँ दोस्तों, ई कॉमर्स का वह आयाम जो नेशनल सीमाओं के पार वाणिज्य को सक्षम बनाता है क्या कहलाता है? दोस्तों जो नेशनल सीमाओं के पार यानी इंटरनेशनल लेवल पर जो कॉमर्स को यूज करने में सुविधा देता है उस ई कॉमर्स को क्या कहते हैं? इंटरैक्टिविटी, ग्लोबल रीच, यूटिलिटी या फिर रिसर्च। चलिए जल्दी से अपना राइट आंसर कमेंट कीजिए और बताइए।
दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ग्लोबल रीच। दोस्तों पूरे दुनिया भर में जो ई कॉमर्स को ग्लोबलाइज किया जा रहा है, इसके लिए हम ग्लोबल रीच, जो एक देश के व्यापार को दूसरे देश के व्यापार में, जहाँ पर देश का जो सीमा है वह मायने नहीं रखता है, मतलब आप इंटरनेशनल लेवल तक अपने प्रोडक्ट को आसानी से किसी तक जगह तक पहुंचा सके, उसे जो है ग्लोबल रीच के नाम से ई कॉमर्स के सेक्टर में जाना जाता है। अब चलेंगे क्वेश्चन नंबर 25 पर। बहुत ही अच्छा प्रश्न है। Virtual machine, virtual storage, virtual infrastructure and other device assets प्रदान करता है। जी हाँ दोस्तों, ये कौन प्रदान करता है? आस, पास, सास या फिर लास? चलिए जल्दी से अपना राइट आंसर कमेंट कीजिए और बताइए। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे राइट आंसर होने वाला है ऑप्शन नंबर ए, आस, यानी इंफ्रास्ट्रक्चर एज अ सर्विस। दोस्तों जो आस होता है इसमें इंफ्रास्ट्रक्चर को वर्चुअलाइज किया जाता है, स्टोरेज को वर्चुअलाइज किया जाता है और वर्चुअल मशीन भी आपके लिए प्रयोग किए जाते हैं। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होने वाला है वो हो जाएगा इंफ्रास्ट्रक्चर एज अ सर्विस। यहाँ पर मैं जल्दी जल्दी इनका ना फुल फॉर्म बता दूं तो infrastructure as a service, platform as a service, software as a service और एल डबल ए एस नाम का कुछ नहीं होता है। तो यहाँ पे कंफ्यूज करने के लिए इसको दिया गया है। तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा option number A, infrastructure as a service. अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। किस प्रकार की कंप्यूटिंग तकनीक उन सेवाओं और अनुप्रयोगों को संदर्भित करती है जो आमतौर पर वर्चुअलाइज संसाधनों के माध्यम से विपरीत सॉरी वितरित नेटवर्क पर चलती है? जी हाँ दोस्तों, वितरित नेटवर्क पर चलती है। वह कौन सा कंप्यूटर एप्लीकेशन है? आप ऑप्शन देखेंगे, distributed computing, cloud computing, parallel computing या फिर केवल कंप्यूटिंग। तो चलिए जल्दी से इसका राइट आंसर बताइए। दोस्तों यहाँ पर जो राइट आंसर होने वाला है वो हो जाएगा option number B, cloud computing. दोस्तों क्लाउड कंप्यूटिंग जो होता है इसके अंतर्गत कंप्यूटर के अंतर्गत ऐसी सर्विसेज और ऐसे एप्लीकेशंस यहाँ पर प्रेफर करते हैं जो आम तौर पर हर एक काम को पूरी तरह से हर एक संसाधनों को वर्चुअलाइज करने के लिए यहाँ पर काम करते रहते हैं। तो क्लाउड कंप्यूटिंग के अंतर्गत किसी भी तरह की सेवाओं और अनुप्रयोगों को वर्चुअलाइज किया जाता है। दोस्तों आपको बता दें कि जब आप कंप्यूटर के हार्ड डिस्क ड्राइव या कंप्यूटर में डेटा को स्टोर ना करके सीधे उसे सर्वर पर स्टोर करते हैं तो वही क्लाउड कंप्यूटिंग के तौर पर जाना जाता है और जहां पर आप स्टोर करते हैं वह क्लाउड स्टोरेज के रूप में जाना जाता है। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर यहां पर दिया हुआ है 27।
एसएसडी फुल फॉर्म। जी हाँ दोस्तों, एसएसडी का पूरा नाम क्या है? दोस्तों एचडीडी होता है और यहाँ एसएसडी दिया हुआ है। एसएसडी का पूरा नाम पूछा गया है क्या है। चारों ऑप्शन को बिल्कुल ध्यान से पढ़िए और राइट आंसर कमेंट कीजिए, बताइए। दोस्तों यहाँ पे जो राइट आंसर होने वाला है वो हो जाएगा option number A, solid state drive. जी हाँ दोस्तों, सॉलिड स्टेट ड्राइव जो है एसएसडी का यहाँ पर पूरा नाम है। तो बिल्कुल ही बहुत ही शानदार सा यह प्रश्न है, बिल्कुल याद रखिएगा, कई बार यह प्रश्न रिपीट किया जा चुका है। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर है 28, क्रोम वेब ब्राउजर में फुल स्क्रीन करने का शॉर्टकट की क्या है? जी हाँ दोस्तों, जो गूगल का क्रोम ब्राउजर है अगर उसमें आप फुल स्क्रीन करना चाहते हैं तो कौन सा शॉर्टकट यूज करेंगे? Control shift J, control shift F, F twelve या फिर एफ इलेवन। चलिए जल्दी से इसका राइट आंसर कमेंट कीजिए और बताइए। दोस्तों यहाँ पर जो राइट आंसर होने वाला है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, F इलेवन। दोस्तों अगर गूगल क्रोम आप चला रहे हैं आपने लैपटॉप वगैरह में या कंप्यूटर में, तो वहां आप फुल स्क्रीन में जाने के लिए एफ इलेवन यूज़ करेंगे, और अगर आप फुल स्क्रीन में हैं और बाहर निकलना चाहते हैं तो वहां पर भी एफ इलेवन को ही यूज़ करना है। तो एफ इलेवन से फुल स्क्रीन में जाना और फुल स्क्रीन से बाहर निकलना गूगल क्रोम वेब ब्राउज़र के अंतर्गत किया जाता है। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर है 29। राइटर की यहाँ पर बात हो रही है। राइटर में फॉर्मेटिंग मार्क को प्रदर्शित करने के लिए किस शॉर्टकट की का प्रयोग करना चाहिए? जी हाँ दोस्तों, राइटर के अंतर्गत फॉर्मेटिंग मार्क्स जो होते हैं उनको प्रदर्शित करने का कौन सा शॉर्टकट की है? आप जल्दी जल्दी इन चारों ऑप्शनों को देखिए और पढ़िए, सोचिए और फिर कमेंट करके बताइए कि राइट आंसर क्या है। दोस्तों यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कंट्रोल के साथ एफ ट्वेल्व, सॉरी एफ टेन लिखा है, एफ टेन पढ़ रहा हूँ, एफ ट्वेल्व। जी हाँ दोस्तों, कंट्रोल के साथ एफ टेन जो है यह बिल्कुल ही राइट आंसर होगा, जो फॉर्मेटिंग मार्क को लगाने के लिए यूज किया जाने वाला शॉर्टकट है राइटर के अंतर्गत। आप चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर है थर्टी, ई प्रगति ऐप किस राज्य से संबंधित है? जी हाँ दोस्तों, बहुत अच्छा प्रश्न है। ई प्रगति ऐप जो है वो किस राज्य से संबंधित है? उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु या फिर गुजरात। चलिए जल्दी से अपना राइट आंसर कमेंट कीजिए, बताइए। दोस्तों ई प्रगति जो ऐप है वह है आंध्रा से संबंधित, यानी Andhra Pradesh is the right answer. तो ऑप्शन बी बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा। दोस्तों अभी हम लोग ने पूरे के पूरे 30 क्वेश्चंस को यहाँ पर कवर कर लिया है और मैं आशा करता हूँ कि अभी आपको इन सभी प्रश्नों को करने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रहा होगा। ये सभी के सभी प्रश्न बहुत ही यूनिक हैं और बहुत ही अलग-अलग जगहों से इनको ढूंढ करके और इनका कलेक्शन मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ। तो मैं आशा करता हूँ कि ये सारे प्रश्न आपकी जानकारी को बहुत ही ज़्यादा बढ़ाने का काम करेंगे और आपकी जानकारी में पूरी तरह से चार चांद लगा देंगे। और अगर आप ट्रिपल सी की परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो ये प्रश्न, ये सारे के सारे प्रश्न और ये कह लीजिए पूरा सेशन ही आपके लिए बहुत ही दमदार होने वाला है। इसमें से मैक्सिमम क्वेश्चन आपको आपके फाइनल एग्जाम में ज़रूर देखने को मिलेंगे। तो अगर अभी तक आपने इस सेशन को लाइक नहीं किया है तो यार लाइक कीजिए, इसको अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है आपके लिए क्वेश्चंस ले करके आना, वीडियो बनाना, सेशन तैयार करना, और आपकी जिम्मेदारी है सब्सक्राइब करना, लाइक करना और अपना कमेंट करना। अब चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर है थर्टी वन, ईमेल को कैपिटल लेटर में लिखने को क्या बोलते हैं? जी हाँ दोस्तों, अगर आप ईमेल सब कुछ कैपिटल लेटर में ही यानी अपर केस में लिख रहे हो तो उसको क्या बोलेंगे? Emergency email, urgent mail, angry या फिर बैड मैनर। चलिए जल्दी से अपना राइट आंसर कमेंट कीजिए, बताइए। आपको किसी ने मेल भेजा और पूरी तरह से कैपिटल लेटर में लिख के भेजा, क्या बोलेंगे आप? दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा बैड मैनर। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल गंदी बात। जी हाँ दोस्तों, जब आप किसी भी तरीके का मेल जब आप पूरी तरह से सब कुछ कैपिटल लेटर में लिखते हैं तो वह जो है बिल्कुल सही तरीका नहीं है। इंटरनेट के नेटिक्वेट्स में ये बिल्कुल नहीं आता है। जी हाँ दोस्तों, इंटरनेट के शिष्टाचार में ऐसा नहीं आता कि आप सारा का सारा मैसेज जो है वो कैपिटल लेटर में लिखें। तो अगर ईमेल के दौरान आप कैपिटल लेटर में अपना संदेश लिखते हैं तो उसे बैड मैनर यानी बुरी आदत आपकी मानी जाएगी। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर है थर्टी टू, फिशिंग को कहते हैं। जी हाँ दोस्तों, फिशिंग को और क्या बोलते हैं? आइडेंटिटी थेफ्ट, स्पैम, वायरस या फिर हैक। चलिए जल्दी से अपना कमेंट कीजिए, बताइए। दोस्तों फिशिंग को बोलते हैं आइडेंटिटी थेफ्ट। अगर आप किसी की पहचान चुरा रहे हैं तो वह जो है फिशिंग के श्रेणी में आता है। तो फिशिंग को आइडेंटिटी थेफ्ट के रूप में जाना जाता है। अब चलेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री पे। डबल थ्री, बिल्कुल शानदार प्रश्न है। राइटर में ऑटो टेक्स्ट की शॉर्टकट की क्या है? जी हाँ दोस्तों, राइटर एप्लीकेशन जो है उसमें ऑटो टेक्स्ट का शॉर्टकट की क्या है? ऑप्शन चारों ध्यान से देख लीजिए और उसके बाद अपना राइट आंसर कमेंट कीजिए, बताइए। दोस्तों यहां पर जो राइट आंसर होने वाला है क्वेश्चन नंबर डबल थ्री का, वो हो जाएगा कंट्रोल के साथ एफ थ्री। जी हाँ दोस्तों, ऑटो टेक्स्ट के लिए राइटर के अंतर्गत कंट्रोल में आपको एफ थ्री बटन साथ में मिला करके प्रेस करना होगा, तब जाकर के आप ऑटो टेक्स्ट को यूज कर सकते हैं। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, यूआरएल बार में कौन-कौन से एड्रेस होते हैं? जी हाँ दोस्तों, यूआरएल बार जहाँ पे आप कोई भी लिख करके वेबसाइट वगैरह सर्च करते हैं तो उसमें क्या-क्या होता है? प्रोटोकॉल, डोमेन, डब्ल्यू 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 यानी वर्ल्ड वाइड वेब या फिर ऑल ऑफ द एबव। बिल्कुल आसान प्रश्न है, जल्दी कमेंट कीजिए, सबका आंसर बिल्कुल सही होना चाहिए।
जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर राइट आंसर होगा, बिल्कुल सही जवाब है आप लोगों का ऑल ऑफ द अबव, यानी कि सभी होगा। जी हाँ दोस्तों, प्रोटोकॉल, आपका प्रोटोकॉल होता ही है दोस्तों। प्रोटोकॉल कौन सा यूज़ करते हैं हम लोग? आपको देखते होंगे कि जब भी यूआरएल बार में आप लिखते हैं तो H T T P, H T T P S लिखा होता है, आपका प्रोटोकॉल हो गया। डोमेन आपका रहता ही रहता है, जो भी वेबसाइट आप टाइप करेंगे उसका डोमेन आपको मिलेगा, और डब्ल्यू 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 से तो आप इसकी शुरुआत ही करते हैं। तो यहाँ पर यूआरएल बार में आपको ये तीनों के तीनों चीज़ दिखाई देते हैं, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ट्विटर पर अधिकतम कितने साइज की वीडियो अपलोड की जा सकती है? जी हाँ दोस्तों, बहुत ही बढ़िया। ट्विटर पर अधिकतम कितने साइज की वीडियो अपलोड करेंगे? एक सौ अट्ठाईस एम बी, दो सौ छप्पन एम बी, पाँच सौ बारह एम बी या फिर एक हज़ार चौबीस एम बी। चलिए जल्दी से कमेंट कीजिए और बताइए। दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पाँच सौ बारह एम बी। दोस्तों पाँच सौ बारह एम बी ट्विटर पर आप मैक्सिमम साइज वाले वीडियो को अपलोड कर सकते हैं। ट्विटर की खास बात आपको बता दें कि ट्विटर में जो वो चिड़िया छोटी सी दिखाई देती है उसे लेरी बर्ड के रूप में जाना जाता है। जी हाँ दोस्तों, उसका नाम है लेरी बर्ड। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर है थर्टी सिक्स। बहुत ही शानदार प्रश्न है। ई सी बी का पूरा नाम क्या होता है? ई सी बी का पूरा नाम क्या है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, बिल्कुल ध्यान से पढ़िए और उसके बाद अपना राइट आंसर कमेंट कीजिए। बताइए कि इन चारों में से कौन सा सही है। जी हाँ दोस्तों, ई सी बी का पूरा नाम बहुत अच्छे से मिला लीजिए, E C B electronic code book. जी हाँ दोस्तों, राइट आंसर भी हो जाएगा, electronic code book is the right answer. अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर है थर्टी सेवन। बहुत अच्छा प्रश्न है। निम्नलिखित में से सबसे हल्का प्रोटोकॉल है। यहाँ दोस्तों सबसे हल्का प्रोटोकॉल कौन सा है? S P I, H T T P, M Q T T या फिर कोप। चलिए जल्दी से अपना राइट आंसर कमेंट कीजिए और बताइए। दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर होने वाला है option number C, M Q T T. M Q T T यह सबसे हल्का प्रोटोकॉल माना जाता है। दोस्तों मैं बहुत जल्दी ही आप लोगों के लिए एक प्रोटोकॉल से रिलेटेड वीडियो लेकर के आऊँगा जिसमें लगभग कई सारे प्रोटोकॉल के बारे में मैं डिस्कस करने वाला हूं, क्योंकि प्रोटोकॉल से रिलेटेड आप देखेंगे कि अलग-अलग परीक्षाओं में बड़े प्रश्न पूछे जाते हैं। तो सबसे हल्का प्रोटोकॉल माना जाता है एम क्यू टी टी को। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर है थर्टी एट। राइटर फॉर्म कंट्रोल के लिए किस कॉमनली डेटाबेस का प्रयोग किया जाता है? किस कॉमन डेटाबेस का प्रयोग राइटर के अंतर्गत फॉर्म को कंट्रोल के लिए करते हैं? एक्सेस, एसक्यूएल, बेस या फिर माई एसक्यूएल। आप चलिए जल्दी से अपना कमेंट कीजिए और बताइए।
दोस्तों यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी एसक्यूएल। दोस्तों एसक्यूएल जो है इसको बोलते हैं स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज और ये राइटर के अंतर्गत फॉर्म को कंट्रोल करने के लिए एक कॉमन डेटाबेस है, जबकि एक्सेस जो है माइक्रोसॉफ्ट कंपनी द्वारा बनाया गया डेटाबेस प्रोग्राम है और बेस लिब्रे ऑफिस द्वारा बनाया गया एक डेटाबेस प्रोग्राम है। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर है 39, निम्नलिखित में से कौन सी कमांड द्विभाषिक वातावरण प्रदान करती है? यानी कि द्विभाषिक, दो भाषाओं का वातावरण कौन प्रदान करता है? सेल, हार्डवेयर, सीपीयू या फिर कर्नल। चलिए जल्दी से अपना राइट आंसर कमेंट कीजिए और बताइए। दोस्तों आपको बता दें कि सेल जो है एक तरीके का कमांड इंटरप्रेटर होता है, तो यहाँ पर राइट आंसर जो होगा वो सेल ही हो जाएगा। जब मैं आप लोगों को पढ़ाया हूँ तो अक्सर करके कई बार इस पे जो है हमने डिस्कस किया है कि shell is a command interpreter. तो यह जो है एक तरह का कमांड इंटरप्रेटर होता है, यानी द्विभाषिक होता है, जो आपको कमांड द्विभाषिक वातावरण प्रदान करने का काम करता है। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर है फोर्टी यानी चालीसवां नंबर। जी हाँ दोस्तों, Paytm e commerce and e wallet दोनों है। जी हाँ दोस्तों, बताना है आपको क्या पेटीएम ई कॉमर्स और ई वॉलेट दोनों है, ट्रू या फिर फॉल्स? जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल ही सही है। जी हाँ दोस्तों, पेटीएम जो है वो ई कॉमर्स की श्रेणी में आने वाला एक तरीके का ई वॉलेट है, जो कि आप ज़्यादातर आजकल ई कॉमर्स के लिए प्रयोग करते हैं। आपने सुना होगा पेटीएम करो। जी हाँ दोस्तों, पेटीएम जो है काफ़ी फेमस एक ई वॉलेट है जो ई कॉमर्स में यूज़ किया जाता है। तो ये सेंटेंस पूरी तरह से ट्रू है। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर है 41, token ring computer structure Microsoft company द्वारा प्रदान की गई है। जी हाँ दोस्तों, टोकन रिंग कंप्यूटर स्ट्रक्चर जो है वो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी द्वारा प्रदान की गई है। ट्रू या फिर फॉल्स? चलिए जल्दी से अपना राइट आंसर कमेंट कीजिए और बताइए। दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी फॉल्स। यह पूरी तरह से फॉल्स हो जाएगा। टोकन रिंग कंप्यूटर स्ट्रक्चर जो है वो माइक्रोसॉफ्ट द्वारा नहीं बताया गया है, तो यहाँ पर राइट आंसर फॉल्स हो जाएगा। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर है 42, राइटर में वर्टिकल रूलर बाय डिफॉल्ट प्रदर्शित होता है। वर्टिकल रूलर क्या बाय डिफॉल्ट प्रदर्शित होता है, ट्रू या फिर फॉल्स? चलिए जल्दी से अपना राइट आंसर कमेंट कीजिए और बताइए।
दोस्तों यहाँ पर जो राइट आंसर होने वाला है क्वेश्चन नंबर 42 का वो हो जाएगा बी, फॉल्स। आपको बता दें कि जो राइटर एप्लीकेशन है यानी लिब्रे ऑफिस के अंतर्गत जो राइटर एप्लीकेशन है उसमें केवल एक ही रूलर दिखाई देता है और वो है हॉरिजॉन्टल। दोस्तों आप देख लीजिए यह जो है रूलर बार है और रूलर बार केवल उसमें हॉरिजॉन्टल दिखाई देता है बाय डिफॉल्ट में। वर्टिकल रूलर बार को तो आप चाहें तो ला सकते हैं अथवा छुपा सकते हैं। वर्टिकल रूलर बार को शो और हाइड करने का शॉर्टकट कंट्रोल शिफ्ट आर होता है। जी हाँ दोस्तों, कंट्रोल शिफ्ट आर करके वर्टिकल रूलर बार को आप ला सकते हैं, छुपा सकते हैं। वर्टिकल रूलर बार ऐसे लेफ्ट साइड में आपको दिखाई देता है राइटर के भी विंडो में और एम एस वर्ड की भी विंडो में। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा फॉल्स। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। एयरपोर्ट का कार्य किसके अंडर में होता है? जी हाँ दोस्तों, जो एयरपोर्ट होते हैं उनका कार्य किसके अंडर में होता है? Ministry of civil aviation, ministry of information technology, ministry of home affairs या फिर मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस। चलिए जल्दी से अपना राइट आंसर कमेंट कीजिए और बताइए। दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 43 का राइट आंसर होगा option number A, ministry of civil aviation. यहीं पर जो है एयरपोर्ट से रिलेटेड सारा काम होता है, तो एयरपोर्ट का कार्य मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के अंडर में होता है। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर है 44, रो एंड कॉलम स्क्रोलिंग को प्रतिबंधित करने के लिए किस विकल्प का चुनाव करते हैं? जी हाँ दोस्तों, रो और कॉलम दोनों ही स्क्रॉल ना हो, प्रतिबंधित हो जाए, यानी यहाँ पर जो है वह दोनों के दोनों स्क्रॉल ना हो, उसके लिए कौन सा विकल्प आप चुनेंगे? स्टॉप, मेल्ट, फ्रिज या फिर स्क्रॉलिंग ऑफ। जल्दी से अपना कमेंट कीजिए और बताइए। दोस्तों यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी, फ्रिज। जब आप रो और कॉलम को फ्रिज कर देते हैं तो स्क्रॉल होना वहां तक रुक जाता है। तो स्क्रॉलिंग को रोकने के लिए यानी प्रतिबंधित करने के लिए हम लोग फ्रिज का यूज करते हैं, जिसे फ्रिज पेन बोलते हैं, और यह जो है रो और कॉलम को फ्रिज करने का काम करता है। डिफॉल्ट में first row and first column को फ्रिज करता है। आप चाहें तो अपने हिसाब से इसे फ्रिज करा सकते हैं। आप चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर है 45। बहुत शानदार प्रश्न है। निम्न में से कौन सा बूटस्ट्रैपिंग के रूप में जाना जाता है? जी हाँ दोस्तों, बूटस्ट्रैपिंग के रूप में कौन सा जाना जाता है? Quick boot, hot boot, warm boot या फिर कोल्ड बूट। चलिए जल्दी से अपना राइट आंसर कमेंट कीजिए और बताइए। दोस्तों यहाँ पर बूटस्ट्रैपिंग के तौर पर जाने जाने वाला नाम जो है वो है कोल्ड बूट। दोस्तों कोल्ड बूट के तौर पर उसे हम बूटस्ट्रैप के रूप में जानते हैं और कोल्ड बूट जो है वो बूटस्ट्रैपिंग के रूप में जाना जाता है। दोस्तों यहाँ पर मैं आप लोगों से एक और बात पूछ लेता हूँ, वार्म बूटिंग का दूसरा नाम क्या है और कोल्ड बूटिंग का दूसरा नाम क्या है? जितने भी लोग अभी लाइव सेशन के दौरान जुड़े हुए हैं या अगर आप यह वीडियो देख रहे हैं तो आप ज़रूर कमेंट कीजिए और बताइए कि वार्म बूटिंग का दूसरा नाम क्या है और कोल्ड बूटिंग का दूसरा नाम क्या है। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर है 46, आईओएस किस मोबाइल डिवाइस पर चल सकता है? जी हाँ दोस्तों, आईओएस किस मोबाइल डिवाइस पर चल सकता है? सैमसंग, एप्पल, ब्लैकबेरी या फिर ऑल ऑफ these. चलिए जल्दी से अपना राइट आंसर कमेंट कीजिए और बताइए। दोस्तों यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा option number B, Apple mobile device. Apple का जो डिवाइस है मोबाइल डिवाइस, केवल उसी पर आईओएस यानी आईफोन ऑपरेटिंग सिस्टम कार्य कर सकता है। बाकी और किसी भी थर्ड पार्टी हार्डवेयर के लिए यहाँ पर जो है आपका आईओएस परमिशन नहीं देता है। तो आईओएस केवल और केवल एप्पल मोबाइल डिवाइस पर प्रयोग या इस्तेमाल किया जाता है। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर है 47, एईपीएस में ऑथेंटिकेशन के लिए यूनिक आईडी के साथ साथ अन्य किसकी आवश्यकता होती है? जी हाँ दोस्तों, एईपीएस पूरा नाम होगा इसका Aadhaar enabled payment system. Aadhaar enabled payment system में ऑथेंटिकेशन के लिए जो आपकी यूनिक आईडी है उसके अलावा आप और किसकी ज़रूरत पड़ेगी? पासवर्ड, बायोमेट्रिक, पिन या फिर नॉन ऑफ these. चलिए जल्दी से अपना कमेंट कीजिए और बताइए। दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर जो है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बायोमेट्रिक का। जी हाँ दोस्तों, बायोमेट्रिक जो है ये एईपीएस में ऑथेंटिकेशन के लिए आधार कार्ड के अलावा इसकी भी ज़रूरत पड़ती है। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 48, कौन वीडियो शेयरिंग वेबसाइट नहीं है? जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर नहीं शब्द पूछा गया है, कौन वीडियो शेयरिंग वेबसाइट नहीं है। यहाँ पर देखें लिखा हुआ है मेटाकैफ, पिंटरेस्ट, डेली मोशन या फिर यूट्यूब। चलिए जल्दी से अपना राइट आंसर कमेंट कीजिए और बताइए। दोस्तों जो राइट आंसर होगा यहाँ पर वो हो जाएगा option number B, Pinterest. Pinterest जो है यह पूरी तरह से वीडियो शेयरिंग वेबसाइट है, सॉरी नहीं है, पिंटरेस्ट फोटो शेयरिंग साइट है, जबकि मेटाकैफ, डेली मोशन और यूट्यूब ये सभी जो है आपके लिए वीडियो शेयरिंग वेबसाइट का काम करते हैं। यूट्यूब जिस पर अभी आप यह वीडियो देख रहे हैं। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49, राइटर में ट्रैक चेंज ऑप्शन किस मेन्यू में पाया जाता है? जी हाँ दोस्तों, ट्रैक चेंज नाम का जो ऑप्शन है वो राइटर के किस मेन्यू में पाया जाता है? टूल, टेबल, एडिट या फिर फाइल। चलिए जल्दी से अपना कमेंट कीजिए और बताइए।
दोस्तों यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा option number A, tools menu. दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट ऑप्शन होते हैं, जैसे मेल मर्ज का ऑप्शन हो गया, स्पेलिंग वगैरह चेकिंग का ऑप्शन हो गया और ट्रैक चेंज का ऑप्शन हो गया, तो इस तरह के जितने भी इंपॉर्टेंट ऑप्शन होते हैं वह सभी के सभी ऑप्शन जो है आपको हमेशा राइटर के अंतर्गत टूल मेन्यू में देखने को मिल जाएगा। तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब चलते हैं इस सेशन के सबसे अंतिम प्रश्न पे, question number 50, drum, laser and chain किसके प्रकार हैं? कीबोर्ड के, मॉनिटर के, प्रिंटर के या फिर माउस के? चलिए जल्दी से अपना राइट आंसर कमेंट कीजिए और बताइए। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर जो राइट आंसर हो गया वो है printer. Drum pen printer, laser printer, daisy wheel printer, chain printer, ये सभी प्रिंटर के प्रकार हैं। तो क्वेश्चन नंबर 50 का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो दोस्तों हम आशा करते हैं कि हमारा यह पूरा सेशन आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा है और आपकी जानकारी भी आज बहुत ज़्यादा बढ़ी है। तो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी आपके लिए क्वेश्चंस को सर्च करना और ले आना, और अब आपकी बारी आ गई। आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि जो रेड कलर का बटन बना हुआ है उसे प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और ये सेशन अगर अच्छा लगा है तो लाइक करके और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को Computer की जानकारी बहुत अच्छे से मिल सके। मिलते हैं अगले कुछ खास सेशन में, कुछ खास वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। थैंक यू फ्रेंड्स, जय हिंद, गुड नाइट।